नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और सीएम अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में लोकसभा चुनाव अकेले लड़ने के संकेत दिए हैं। एएपी ने रविवार को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर उनका एक वीडियो पोस्ट किया है, जिसमें वे कह रहे हैं, दिल्ली के लोगों ने सात की सात सीटें एएपी को देने की ठान ली है। केजरीवाल का ये वीडियो पंजाब का है। वे वहां एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे। सूत्रों की माने तो दिल्ली के लिए इंडिया का हिस्सा कांग्रेस और एएपी सीट बंटवारे के लिए चार रेशो थ्री फॉर्मूले पर चर्चा कर रही थी। इसमें कांग्रेस चार और एएपी के तीन सीटों पर चुनाव लड़ने की अटकलें थी। 2019 में बीजेपी ने सातों लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज की थी। केजरीवाल ने एक दिन पहले शनिवार को पंजाब और चंडीगढ़ में कांग्रेस के साथ सीट शेयरिंग से इनकार किया था। पंजाब के लुधियाना में केजरीवाल ने कहा, पंजाब में एएपी अकेले चुनाव लड़ेगी। दो महीने बाद लोकसभा चुनाव है। पंजाब में तेरह सीटें हैं और एक चंडीगढ़ की है। आने वाले चौदह पंद्रह दिनों में इन चौदह सीटों पर उम्मीदवार घोषित कर देंगे। एएपी ने कई बार इस बात पर जोर दिया है कि वह इंडिया के साथ है, लेकिन लोकसभा चुनाव के लिए अलग-अलग राज्यों में लगातार अपने उम्मीदवारों की घोषणा भी कर रही है। एएपी ने पिछले हफ्ते आठ फरवरी को असम में तीन सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा की थी। इससे पहले केजरीवाल ने जनवरी में गुजरात यात्रा के दौरान राज्य की भरूच लोकसभा सीट पर चेतर वसावा को अपना उम्मीदवार घोषित किया था। पंजाब में अकेले चुनाव लड़ने का फैसला भी इसी के बाद आया है। इससे पहले पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamtabanerjee अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुकी है। ममता भी खुद को इंडिया का हिस्सा बताती रही है। हालांकि उन्होंने अकेले चुनाव लड़ने के अपने फैसले के लिए कांग्रेस के साथ सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत फेल होने का हवाला दिया था। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने रास्ते पहले ही अलग कर चुके हैं। वे इंडिया के सूत्रधार थे। उन्होंने ही सभी विपक्षी पार्टियों को बीजेपी के खिलाफ एकजुट किया था। हालांकि वे खुद अट्ठाईस जनवरी को एनडीए में शामिल हो गए और बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बना ली। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।